finance से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशन अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, देश और दुनिया में कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते मामलों के बीच अब हर दिन vaccine के आने को लेकर कुछ न कुछ पॉजिटिव खबर आ रही है। अब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच vaccine की कीमत तय करने के लिए एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होने जा रहा है, जिसमें vaccine का प्राइस ढाई सौ रुपए पर डोज के रेट पर फिक्स होने की पॉसिबिलिटी है। इससे पहले सीरम इंस्टीट्यूट के सीईओ अदार पूनावाला ने कहा था कि भारत के प्राइवेट मार्केट में vaccine का प्राइस एक हजार रुपए पर डोज होगा, लेकिन ज्यादा सप्लाई के लिए कॉन्ट्रैक्ट करने वाली गवर्नमेंट इसे कम प्राइस पर भी खरीद सकती है। नेक्स्ट अपडेट है, Festive season की डिमांड से November में Passenger Vehicles की सेल yearly basis पर 4.17% की ग्रोथ के साथ 2,91,001 यूनिट्स रही। ऑटो डीलर्स के organisation federation of automobile dealers association यानी एफएडीए ने ये जानकारी दी है। एफएडीए के अकॉर्डिंग November में दिवाली धनतेरस की वजह से व्हीकल्स का रजिस्ट्रेशन बढ़ा था। November 2019 में Passenger Vehicles की सेल 2,79,365 यूनिट्स रही थी। एफएडीए ने 1472 में से 1265 रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसेज से व्हीकल रजिस्ट्रेशन का डेटा कलेक्ट किया है। हालांकि डेटा के अकॉर्डिंग November में टू व्हीलर की सेल्स 21.4% घटकर 14,13,378 यूनिट्स रह गई, जो एक साल पहले सेम मंथ में 17,98,201 यूनिट्स रही थी। नेक्स्ट अपडेट है, Telecom Equipment Company Nokia ने भारत में 5G Equipments का प्रोडक्शन शुरू कर दिया है। कंपनी के अकॉर्डिंग इन इक्विपमेंट्स को उन देशों में भेजा जा रहा है जो नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी को शुरू करने की एडवांस स्टेज में है। भारत में 5G service की शुरुआत स्पेक्ट्रम के ऑक्शन पर डिपेंड करेगी, क्योंकि टेलीकॉम ऑपरेटर्स को देश में 5G service शुरू करने के लिए फ्रेंडली वायरलेस फ्रीक्वेंसी की जरूरत होगी। कंपनी के अकॉर्डिंग Nokia ने भारत में सबसे पहले 5G new radio manufacture किया है। इसके अलावा company multiple in multiple out यानी मीमो टेक्नोलॉजी का प्रोडक्शन कर रही है। नेक्स्ट अपडेट है, Real estate company Godrej Properties ने Bengaluru में housing project डेवलप करने के लिए 18 एकड़ जमीन खरीदी है। कंपनी ने स्टॉक एक्सचेंजेस को दी जानकारी में बताया कि उसने Bengaluru के व्हाइट फील्ड housing project में जमीन खरीदने की डायरेक्ट डील की है। हालांकि कंपनी ने जमीन की वैल्यू के बारे में नहीं बताया। कंपनी के अकॉर्डिंग 18 एकड़ के इस प्रोजेक्ट में 2.2 lakh square metre marketable area develop किया जाएगा। Godrej Properties aggressively latest projects जोड़ रही है। कंपनी इसके लिए या तो सीधे जमीन का एक्विजिशन कर रही है या लैंड ओनर्स के साथ जॉइंट वेंचर कर रही है। मुंबई, पुणे, Bengaluru और दिल्ली एनसीआर कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट मार्केट्स हैं। नेक्स्ट अपडेट है, कोरोना काल में कई कंपनीज में छटनी हुई, लेकिन Vodafone Idea के साथ इसका ऑपोजिट हुआ। बहुत सारे एम्प्लॉइज कंपनी छोड़कर जाने लगे। एम्प्लॉइज के जाने का सिलसिला सीनियर लेवल पर भी दिख रहा है।
ऐसे में एम्प्लॉयज को जाने से रोकने के लिए कंपनी ने November के महीने में वन टाइम एक्स्ट्रा सैलरी दी है। इसके अलावा कंपनी के मार्केटिंग डायरेक्टर अवनीश खोसला को प्रमोट करके चीफ मार्केटिंग ऑफिसर बना दिया गया है। ये पोजीशन पिछले दो सालों से खाली थी। एक्स्ट्रा सैलरी के साथ कंपनी की एक कंडीशन है, जिसके तहत जिन्हें ये बेनिफिट मिलेगा, उन्हें 31 मार्च 2021 तक कंपनी के साथ जुड़े रहना होगा। अगर कोई एम्प्लॉय ऐसा नहीं कर पाता है तो वही अमाउंट उसकी सैलरी से फाइनल सेटलमेंट में डिडक्ट कर लिया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट है Fitch Ratings ने करंट financial ईयर 2020-21 के लिए भारत के Gross Domestic Product के अनुमान को रिवाइज किया है। फिच का अनुमान है कि करंट financial ईयर में भारत की जीडीपी में 9.4 परसेंट की गिरावट आएगी। इससे पहले फिच ने इंडियन इकोनॉमी में 10.5 परसेंट की गिरावट का अनुमान लगाया था। करंट financial ईयर के सेकेंड क्वार्टर में इंडियन इकोनॉमी में उम्मीद से बेहतर इंप्रूवमेंट की वजह से रेटिंग एजेंसी ने अपने अनुमान को रिवाइज किया है। नेक्स्ट अपडेट है, कोरोना महामारी की वजह से भले ही इकोनॉमी की हालत पस्त हो गई हो, लेकिन शेयर मार्केट में बाहर है। पहली बार global market cap 100 trillion dollars के पार पहुंच गया। इसमें चाइना और अमेरिका का कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 5 दिसंबर को global market cap 100.5 trillion dollars पर पहुंच गया था। इस मार्केट रैली में अमेरिकन टेक स्टॉक्स जिसे F A N G M यानी Facebook, Apple, Amazon, Netflix, Google और माइक्रोसॉफ्ट कहते हैं, उसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। 5 दिसंबर को मार्केट क्लोज होने के बाद अमेरिकन स्टॉक मार्केट का टोटल कैप 41.6 Trillion Dollars था। उसी तरह Chinese stock market cap 10.7 trillion dollars रहा था। इंडियन स्टॉक मार्केट का टोटल कैप 2.4 Trillion Dollars पर पहुंच गया था, जो वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग दसवें पायदान पर था। नेक्स्ट अपडेट है, India Mobile Congress program को एड्रेस करते हुए Billionaire Mukesh Ambani ने कहा कि Reliance Jio 2021 के सेकेंड हाफ में 5G Service लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। हालांकि इसके लिए पॉलिसी चेंज और प्रोसेस में तेजी लाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि जब तक इसे पॉलिसी वाइज आसान और सस्ता नहीं बनाया जाएगा, ये पॉसिबल नहीं है। अंबानी ने कहा कि 2021 में जियो भारत में 5G रेवोल्यूशन लेकर आएगी। पूरा नेटवर्क इंडिजीनियस होगा। इसके अलावा हार्डवेयर और टेक्नोलॉजी भी इंडिजीनियस होगी। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.